Welcome to zero Se Genius Tak. आज के एक और नए स्पेशल वीडियो quiz test में हम लोग देखेंगे gk जीएस के 25 इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड सवालों को। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। सही answer आपको बताना है। राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 6 वर्षों का। क्वेश्चन नंबर 2, नेहरू की मृत्यु के बाद प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री किसे बनाया गया था? सवाल क्या है, प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन थे? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गुलजारी लाल नंदा। बहुत बढ़िया, गुलजारी लाल नंदा राइट answer हो जाएगा। ये हमारे देश के प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री थे। क्वेश्चन नंबर 3, ताप का मात्रक क्या होता है? ये सवाल इस बार आया है। ताप का मात्रक क्या होता है? answer हो जाएगा option number C, kelvin. Question number 4, Tughlaq वंश के संस्थापक कौन था? सही answer, तुगलक वंश के संस्थापक कौन था? answer हो जाएगा option number C, Ghiyasuddin Tughlaq. Question number 5, rail यात्री बीमा योजना कब शुरू किया गया? सही answer है ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 6, महाभाष्य किसकी रचना है? सही answer है ऑप्शन नंबर सी, पतंजलि की। क्वेश्चन नंबर 7, विश्व की सबसे छोटी नदी द्वीप किस राज्य में स्थित है? विश्व की सबसे छोटी नदी द्वीप किस राज्य में स्थित है? सही answer होगा ऑप्शन नंबर ए, असम में स्थित है और उस छोटी नदी द्वीप का नाम है उमानंद। क्वेश्चन नंबर 8, कौन सी नदी ओडिशा का शोक कही जाती है? ओडिशा का शोक नदी किसे कहा जाता है? ये प्रश्न है।
ब्राह्मणी नदी हो जाएगा। राइट answer होगा option number A. Question number nine, कौन सी नदी बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है? यह भी प्रश्न इस बार आपके एग्जाम में आया था। कौन सी नदी बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ब्रह्मपुत्र नदी। क्वेश्चन नंबर टेन, भारतीय उपमहाद्वीप में भारतीय उपमहाद्वीप में खरीफ मौसम की शुरुआत कब होती है? खरीफ मौसम की शुरुआत कब होती है? answer होगा ऑप्शन नंबर बी, जून से शुरू हो जाती है। आगे सवाल है, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पर वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? ध्यान दीजिए, राष्ट्रीय महिला दिवस हमारे भारत में, answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तेरह फरवरी को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह, कॉमिक चरित्र दादा सॉरी कॉमिक चरित्र चाचा चौधरी के रचनाकार कौन हैं? नाम सुना होगा, चाचा चौधरी के रचनाकार कौन हैं? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्राण कुमार। आगे सवाल है, एंडीज पर्वतमाला किस महाद्वीप में स्थित है? एंडीज पर्वतमाला किस महाद्वीप में स्थित है? सही answer होगा ऑप्शन नंबर सी, उत्तरी अमेरिका। क्वेश्चन नंबर चौदह, किस नदी को दूसरी गंगा के नाम से भी जाना जाता है? किस नदी को दूसरी गंगा के नाम से भी जाना जाता है? किस नदी को दूसरी गंगा के नाम से भी जाना जाता है? answer होगा ऑप्शन नंबर ए, कावेरी नदी। आगे सवाल है, सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 20 अगस्त को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह, पृथ्वी और सूर्य के बीच अधिकतम दूरी कब होती है? पृथ्वी और सूर्य के बीच अधिकतम दूरी कब होती है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चार जुलाई को होती है और इस घटना को अपसौर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, आपातकाल का प्रावधान संविधान के किस भाग से संबंधित है? आपातकाल तीन तरह के होते हैं, आपको पता है। आंसर हो जाएगा अपाल सॉरी आपातकाल का प्रावधान संविधान के किस भाग में है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भाग अठारह में दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह, इंटरनेट का प्रयोग सबसे पहले किस देश में हुआ था? इंटरनेट का प्रयोग सबसे पहले किस देश में हुआ था? आंसर होगा option number B, America. Question number उन्नीस, एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला किस देश की थी? जुनको तेबई। एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला किस देश की थी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जापान की। जुनको तवाई नाम था उनका। क्वेश्चन नंबर बीस, ऑस्कर पुरस्कार किस वर्ष से प्रदान किया जाता है? ऑस्कर पुरस्कार किस वर्ष से प्रदान किया जाता है? सही आंसर हो जाएगा, बहुत बढ़िया आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी से। क्वेश्चन नंबर 21, भारत के डाक टिकट की शुरुआत किसने की? भारत में डाक टिकट की शुरुआत किसके शासनकाल में हुआ, किसने किया? रेल की शुरुआत भी हुआ था। आंसर होगा option number C, Lord Dalhousie के शासनकाल में। आगे सवाल है, भारत संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न गणतंत्र कब बना? भारत संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न गणतंत्र कब बना, यानी कि संविधान कब लागू हुआ? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 26 जनवरी 1950 को। क्वेश्चन नंबर 23, आगे सवाल है, विश्व रंगमंच दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? यह भी सवाल आपके एग्जाम में आया था हाल ही फिलहाल में। विश्व रंगमंच दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 27 मार्च को। 27 मार्च को मनाया जाता है। आगे सवाल है, इनमें से किस शहर में हाल ही में भारत का पहला कोविड नाइन्टीन अस्पताल खुला है? भारत का पहला कोविड नाइन्टीन अस्पताल कहाँ खुला है? ये सवाल हमेशा के लिए आपसे पूछेगा। भारत का पहला कोविड नाइन्टीन अस्पताल कहाँ खुला है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मुंबई। आगे सवाल है, राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? ये सवाल पिछले क्लास के जो 25 क्वेश्चंस वाले वीडियो थे उनमें पूछे गए थे। आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 12 जनवरी को मनाया जाता है। बहुत बढ़िया, आप लोगों ने कमेंट करा था, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। थोड़ा इसका राइट आंसर कमेंट करिए। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में लिखना क्या है, क्यू फॉर यू, उसके बाद इसका राइट आंसर। तो जल्दी से कमेंट करिए और आपको वीडियो अच्छा लगा तो कम से कम एक दिन में एक बार शेयर जरूर कर दिया करिए वीडियो को। और आप अपना ध्यान रखिए, हमारे साथ रेगुलर रहिए, सेल्फ स्टडी रेगुलर करिए, टारगेट को फिक्स रखिए। आपको सफलता एक दिन में नहीं लेकिन एक दिन जरूर मिलेंगे यदि आप रेगुलर मेहनत करते हो, एम को फिक्स रखते हो तो जरूर सक्सेस मिलेगा। मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।